आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Mom Dad And Baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं लंबाई बढ़ाने के घरेलू तरीकों के बारे में। आपको अपने खान पान और आहार में उन्हीं चीज़ों को शामिल करना है जिनमें प्रोटीन और कैल्शियम की अच्छी मात्रा हो। आपको बता दें कि सोने से भी आपकी हाइट बढ़ती है, इसलिए आपको सात से आठ घंटे ज़रूर सोना चाहिए। इससे आपकी सेहत भी अच्छी बनी रहती है। अगर आप झुककर चलते हैं या झुककर बैठते हैं, आपको अपनी चलने और बैठने की आदत में सुधार करना चाहिए। आपको हमेशा सीधे होकर चलना चाहिए। यही आदत आपको बैठने पर भी अपनाना चाहिए। बहुत से लोग लंबाई बढ़ाने के लिए दवा का सहारा भी लेते हैं। आपको बता दें कि आयुर्वेदिक दवा अश्वगंधा आपकी लंबाई बढ़ाने में काफ़ी मददगार होता है। यह दवा आपको पतंजलि के स्टोर पर मिल जाएगी। अगर आप किसी भी तरह के नशे का सेवन करते हैं तो आपको ये नशा तुरंत छोड़ देना चाहिए, क्योंकि नशा लंबाई पर गलत प्रभाव डालता है। इससे लंबाई नहीं बढ़ती और रुक जाती है। आपको पता ही होगा कि हमारे शरीर का दो तिहाई हिस्सा पानी से बना है। अगर आप लंबाई बढ़ाना चाहते हैं तो आपको समय-समय पर पानी अवश्य पीना चाहिए। पानी आपकी सेहत को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। अगर exercise की बात करें तो exercise में आपको हर रोज़ अपनी क्षमता के अनुसार ज़रूर लटकना चाहिए। इससे मसल्स और हड्डियों पर खिंचाव आता है, जो कि लंबाई बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो अब आप जान ही गए होंगे कि हाइट कैसे बढ़ाएं। इन तरीकों को अपनाकर बहुत से लोगों ने अपनी हाइट को बढ़ाई है। अगर आप भी लंबाई बढ़ाना चाहते हैं तो इन तरीकों को डेली फॉलो करें। सात दिन बाद आप ज़रूर नोटिस करेंगे कि आपकी लंबाई बढ़ रही है। जब आपके मन मुताबिक लंबाई बढ़ जाए तो इसे आप छोड़ सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। मैं हर एक कमेंट पढ़ती हूँ। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैं जल्द से जल्द आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बेहद ख्याल रखें और हमारे चैनल से जुड़े रहें।